हेलो दोस्तों, मैं आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेकर आया हूं। दोस्तों, University of Kashmir ने एक बार फिर एडमिशन नोटिफिकेशन रिलीज़ की है फॉर 5 ईयर IMBA। IMBA का मतलब है कि जिसमें BBA प्लस MBA यानी इंटीग्रेटेड कोर्स होता है 5 साल के लिए। तो इसके लिए पहले भी एडमिशन नोटिफिकेशन आई थी और आज University of Kashmir ने यहाँ पे कहा है कि कुछ सीट्स खाली रहने के वजह से उन्होंने एक बार फिर इसके लिए एडमिशन नोटिफिकेशन रिलीज़ की है। लेकिन ये मैं आपको बताऊं कि ये एडमिशन्स यहाँ पर सिर्फ नॉर्थ कैंपस में होंगे। नॉर्थ कैंपस डलीना बारामूला सिर्फ उस कैंपस के लिए है, बाकी कैंपस के लिए ये एडमिशन नहीं होगा। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं डेट्स की, इंपॉर्टेंट डेट्स की, कब से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे और कब लास्ट डेट होगा और कौन कैंडिडेट्स इसके लिए एलिजिबल होंगे, वो भी हम यहाँ पर बात करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर देखते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स। फार्म्स इशू हो गए हैं 28 सितंबर, यानी आज से ही फार्म स्टार्ट हो गए हैं और लास्ट डेट इसका रहेगा 3 अक्टूबर तक। 3 अक्टूबर तक आप ऑनलाइन फार्म्स भर सकते हैं। तो एलिजिबिलिटी की बात करेंगे, 10+2 इन एनी स्ट्रीम, किसी भी स्ट्रीम में अगर आपने 10+2 पास किए हैं लेकिन 50% मार्क्स आपको होने चाहिए अगर आप ओपन मेरिट से बिलोंग करते हैं, और अगर आप किसी रिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास 45 मार्क्स होना चाहिए। उसके अलावा यहाँ पर बात की गई है एडमिशन क्राइटेरिया की कि किस बिना पर आपको एडमिशन दिया जाएगा। The selection to the program shall be made purely on the basis of valid UGAT composite score of 2022। जो भी आपके पास UGAT score card है, कंपोजिट स्कोर कार्ड, तो उसी के बिना पर आपका एडमिशन यहाँ पर दिया जाएगा। तो फॉर्म कैसे आपको भरना है वो यहाँ पर दिया गया है। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको सबसे पहले University of Kashmir की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है। तो ये वेबसाइट यहाँ पर है University of Kashmir की ऑफिशियल वेबसाइट। तो इसको मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दिया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर इस लिंक पर क्लिक करके ये फॉर्म भर सकते हो। जब आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे वहाँ पर आपको University of Kashmir का होम पेज आ जाएगा जिसमें बहुत सारे ऑप्शंस होंगे, एग्जामिनेशंस, एडमिशन्स, ए ट्यूटोरियल। तो वहाँ पर आपको एडमिशन्स चूज़ कर देना है पहले। तो जब आप वहाँ पर एडमिशन चूज़ करेंगे उसके बाद वहाँ पर आपको एक लिंक मिलेगी application forms for IMBA 2022, तो उसी पर आपको क्लिक कर देना है। तो वहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर, तो आपको वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है। अब कौन सा रजिस्ट्रेशन नंबर आप एंटर करेंगे, यहाँ पे लिखा है enter your board registration number, यानी जब आपने ट्वेल्थ एग्जाम दिया है वहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला है वही आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करने के बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके पास फॉर्म आ जाएगा जो आपको फिलअप कर देना है और आपको वहां पर एक फ़ोटोग्राफ भी अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जब आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपका वो पूरा फॉर्म आपके सामने आ जाएगा जो आपने फिलअप कर दिया है, उसको आपको रीड कर देना है। एक बार जब आप रीड करेंगे आपको देखना है कि क्या वो पूरा सही है, कहीं पर कोई मिस्टेक तो नहीं हो गई है। अगर पूरा क्लियर है, पूरा सही है तो आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। अगर आपको कहीं पर लगता है कि कुछ एडिट करना है, मिस्टेक हो गई है, तो आपको प्रीवियस पर क्लिक करना है। तो वापस आप उस फॉर्म पर पहुंच जाएंगे जहां पर आप उसको एडिट कर पाएंगे। लेकिन अगर आपने सबमिट कर दिया, सबमिट के बाद आप एडिट करना चाहोगे तो एडिट नहीं हो पाएगा, इसलिए सबमिट करने से पहले आपको उसे ध्यान से एक बार पर रीड करना है। तो जब आप वो सबमिट कर देंगे लास्ट में, उसके बाद आपको फीस भी ऑनलाइन ही पे कर देना है, जो कि आपको फोर हंड्रेड रुपीज़ बनता है। तो जब आप फीस भी पे कर देंगे उसके बाद आप फार्म डाउनलोड कर देंगे। फार्म डाउनलोड करने के बाद आपको वो कहीं पर सबमिट नहीं करना है, वो हार्ड कॉपी आपको अपने पास रखनी है फर्दर रेफरेंसेस के लिए। तो दोस्तों ये था एक अपडेट 5 ईयर IMBA admission के हवाले से। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। Thank you.